Dear student, आज की क्लास में हम बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करने वाले हैं, बहुत ज्यादा। पूरे vibration में, पूरी vibration में, throughout the vibration this is the most important things जो कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और दूसरी चीज, यहीं से हमारे कंसेप्ट डेवलपमेंट होंगे प्रॉब्लम्स के पूरी vibration के लिए। This is not all about the unit number 1, but this is all about the whole vibration. So today's we are going to discuss about analogy between linear and angular system और Rectilinear और Rotational System. जरा समझे, लीनियर और Rectilinear System में बोल रहा हूं और रोटेशनल और आपका टॉर्जनल सिस्टम बोल रहा हूं, ठीक है, और एंगुलर सिस्टम में बोल रहा हूं। दो सिस्टम होगा, एक या तो लीनियर सिस्टम होगा या एंगुलर सिस्टम होगा। यहां ये समझने की बात है क्यों ये पर्टिकुलर क्लास और इस वीडियो को लाया गया है कि ताकि एक सेपरेट थिंग, कभी भी आप इस वीडियो को उठा के देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि भैया यही मेन चीज है कि एनालॉजी होनी चाहिए। एनालॉजी का मतलब समानता, कि एक मैं लीनियर सिस्टम ले रहा हूं, एक मैं एंगुलर सिस्टम ले रहा हूं, इन दोनों में समानता क्या है, ठीक है। पहली चीज, हम लोगों ने अभी तक क्या किया है, हम लोगों ने किया है vibration के इक्वेशन को ड्राइव किया, उसकी Natural Frequency फाइंड आउट की, linear system that is spring mass, angular system हमने सिंपल Pendulum को लिया। तो मैंने जो vibration के टाइप्स भी पढ़ाए थे on the basis of numerical, that are three types, that is आपका longitudinal vibration, transverse vibration and torsional vibration, तीन टाइप के vibration है। तो ये पर्टिकुलर क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइप के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने। तो मैं एक लीनियर सिस्टम ले लेता हूं। सबसे पहले तो लीनियर सिस्टम, यहां पर मैं लिखता जाऊंगा कि कौन सी टर्म कौन से एनालॉजी से, बट पहले हम ये देखें कि लीनियर सिस्टम किसको बोल रहा हूं। तो लीनियर सिस्टम, अगर कोई स्प्रिंग है और एक मास है, तो इसको मैं क्या बोल रहा हूं, लीनियर सिस्टम। क्यों? क्योंकि इसमें जो डिस्प्लेसमेंट दूंगा वो मैं लीनियर डिस्प्लेसमेंट दूंगा, इसमें जो vibration होंगे वो लॉन्गिट्यूडनल vibration होंगे, that is also a linear vibration. इस पॉइंट के अबाउट ये जो vibration होंगे दिस, अगर ये हॉरिजॉन्टल सिस्टम होता तो इस टाइप का बना होता, ये के इसको एक्स अमाउंट का डिस्प्लेसमेंट दूंगा इस एक्सिस के अबाउट, तो ये देखो जैसे ही इसको इधर खींचा तो ये इस टाइप के vibration एग्जीक्यूट करेगा। तो this is also linear system. अब एक स्प्रिंग मास में लीनियर सिस्टम लिया, उसके बाद मैंने एंगुलर सिस्टम, अभी मैं मान लेता हूं सिर्फ सिंपल Pendulum को मैंने एंगुलर सिस्टम बोला है, एंगुलर सिस्टम जिसमें मैंने एक सिंपल Pendulum लिया था। कंपाउंड Pendulum को मैं कंसीडर नहीं कर रहा हूं अभी यहां पर, इसको मैंने थीटा से डिस्प्लेस किया था, इस टाइप का सिस्टम। तो दो सिस्टम हो गए, लीनियर सिस्टम और एंगुलर सिस्टम। तो मुझे ये समझ में आना चाहिए ना भैया क्या चीज लीनियर होनी चाहिए, क्या एंगुलर होनी चाहिए। तो हम क्या करते हैं, इसको सेग्रीगेट करते हैं, कौन सी चीज क्या रिप्रेजेंट कर रही है लीनियर सिस्टम में और कौन सी चीज क्या रिप्रेजेंट कर रही है एंगुलर सिस्टम में, और उसके इक्वेशन फार्मूला क्या होंगे। ठीक है, सो यहां पर मैं ले लेता हूं पैरामीटर्स, कौन कौन से पैरामीटर्स ले रहा हूं मैं यहां पर ले लेता हूं लीनियर सिस्टम और Rectilinear System, कुछ भी बोल दीजिए आप इसको, लीनियर सिस्टम और Rectilinear System. और यहां पर मैं ले रहा हूं आपका rotational system, rotational system, angular system, कुछ भी ले लेते हैं। तो यहां पर मेरे को तीन चीजें, मेरे को लीनियर और एंगुलर पता चल गया, पैरामीटर्स, लीनियर सिस्टम और Rotational System. कहानी को जरा शुरू करते हैं अपन। किसी भी सिस्टम के इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करना, किसी भी सिस्टम के इक्विलिब्रियम को मुझे डिस्टर्ब करना है, तभी तो vibration देख पाऊंगा या vibration एग्जीक्यूट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर सिस्टम इक्विलिब्रियम में तो कोई मतलब नहीं है। तो मुझे सबसे पहले उस सिस्टम के इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करने के लिए उसे इनिशियल डिस्प्लेसमेंट देना पड़ेगा। ये जो एक्स अमाउंट का डिस्प्लेसमेंट मैं दे रहा हूं, ये मुझे इनिशियली देना पड़ेगा। Just imagine this is a spring, this is a spring और मास सिस्टम। मैंने इसको इनिशियल डिस्प्लेसमेंट दे दिया, फोटो खींच लिया, फोटो खींच लिया। फोटो क्यों खींचा? क्योंकि यहां पर के बाद अभी छोड़ा नहीं है। इसमें क्या कहानी हुई, वो मैंने उसको एक्स अमाउंट से डिस्प्लेस किया है, अब छोड़ूंगा और जैसे ही छोड़ूंगा वो vibration करना, तो मैं उस कंडीशन की बात करूं, उसको एक्स अमाउंट से डिस्प्लेसमेंट दिया। तो पहला पैरामीटर मैं ले लेता हूं डिस्प्लेसमेंट, पहला पैरामीटर ले लेता हूं डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, तो अगर लीनियर सिस्टम की बात करूं तो मैंने एक्स मीटर दे दिया, ये दिया एक्स अमाउंट का। और अगर मैं Rotational System की बात करूं तो मैंने थीटा दे दिया, कैसे, रेडियन। ये जैसे स्ट्रिंग बॉब खींचा छोड़ दिया, ये vibration होने लगे। तो इसको मैंने थीटा अमाउंट का डिस्प्लेसमेंट दिया, ये वाला, इसको मैंने थीटा दिया। इसको मैं स्ट्रिंग को ऐसे थोड़ी ना खींचेंगे, नहीं टूट जाएगा, टूट जाएगा ना, ऊपर फिक्स्ड है। तो मैंने क्या किया, उसको ऐसे दिया, जैसे कील पे कैलेंडर टंगा और अपन ऐसे खेलते रहते, वही चीज है। कील पे मान लो ये बॉब टंगा है और इसको ऐसा। तो लीनियर सिस्टम में displacement is x meter and angular system में theta. Now when we are talking about displacement x, उसके बाद उसमें velocity that is x dot, velocity x dot meter per second and theta dot that is radian per second. और मैं बात करूं एक्सेलरेशन की, एक्सेलरेशन की तो लीनियर सिस्टम में x double dot meter per second square and theta double dot that is radian per second square, ये सेकंड स्क्वायर। ठीक है, अब जो हुआ मेरा क्या, तो एक्सेलरेशन हो गया मेरा metre per second square and radian per second square. ठीक है, अब हम आगे बात करते हैं। तो जब भी मैं लीनियर सिस्टम की बात करूंगा तो लीनियर सिस्टम को जब डिस्टर्ब किया तो उसमें फोर्सेस कौन से आते हैं, तो इसको एफर्ट्स बोलता हूं मैं। एफर्ट्स एक्चुअली ये टेंथ की बात है, बट हम फोर्स से बात कर रहे हैं। तो जैसे ही मैंने इसको एक्स अमाउंट से डिस्प्लेस किया, लीनियर सिस्टम को एक्स अमाउंट से डिस्प्लेस किया, तो उसमें फोर्सेस आएंगे, क्योंकि मास को मैंने पहले दिन से बोला है, मास को अगर छुओगे तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में मुझे इनर्शिया फोर्स लगाना पड़ेगा। तो जो एफर्ट्स के केस में इसमें आएगा आपका force, and force will be your inertia force that is M X double dot. ठीक है, force will be your inertia force M X dot dot. But अगर एंगुलर सिस्टम की बात करूंगा तो जो काम लीनियर सिस्टम में फोर्स करता है एंगुलर सिस्टम में कपल करेगा, एंगुलर सिस्टम में कपल करेगा। ठीक है, यही एनालॉजी मुझे सेट करनी है कि अगर किसी एंगुलर सिस्टम में कोई मास है या कोई रोटर है, उसे छूंगा तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में इनर्शिया कपल लगाना होगा। अगर लीनियर सिस्टम में किसी मास को मैंने छुआ तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में मुझे इनर्शिया फोर्स लगाना है। छूने का मतलब किसी एक डायरेक्शन में उसे डिस्प्लेस किया। ऐसे ही एंगुलर सिस्टम में जो काम लीनियर सिस्टम में फोर्स करेगा, एंगुलर सिस्टम में कपल करेगा, that is I theta double dot. और यहां पर इसकी यूनिट होती है न्यूटन मीटर।
ये ध्यान रखिए, ठीक है। तो अब मुझे समझ में आ गया डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और एफर्ट यानी फोर्स और कपल। अब मैं बात कर लेता हूं एनर्जी की। तो अगर मैं बात करूं एनर्जी, एनर्जी के केस में, ठीक है, तो दो तरीके की एनर्जी मुझे पढ़नी है, kinetic energy and potential energy. So kinetic energy की बात करूं अगर लीनियर सिस्टम में, तो kinetic energy is half M V square, simple है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको half M x dot square, ठीक है। तो kinetic energy that is half M x dot square. Now unit अगर अपन देखें इसकी, तो काइनेटिक एनर्जी की यूनिट क्या हो जाएगी, यहां देखो काइनेटिक एनर्जी की यूनिट क्या हो जाएगी, half m x dot square. तो मास की यूनिट केजी और आपकी इसकी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया KG metre per second square into metre, KG metre second is newton, तो न्यूटन मीटर। जूली आती है एनर्जी की यूनिट, जूली होती है ना एनर्जी की यूनिट, तो that is newton metre joule. Work और एनर्जी की सेम यूनिट होती है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। बस हमारा मेन फोकस क्या है अभी, लीनियर सिस्टम में energy is represented by half m x dot square newton metre, unit is not the concern, m x dot square, ठीक है। जो काम लीनियर सिस्टम में लीनियर काइनेटिक एनर्जी करती है हाफ एम एक्स डॉट, वो एंगुलर सिस्टम में एंगुलर काइनेटिक एनर्जी करेगी सेम। सेम कैसे, अभी तक मैंने यहां नहीं लिखवाया, जो काम मास करता है वो इनर्शिया करता है, बस अभी सुन लीजिए क्योंकि इसके बाद मैं वही करूंगा। हाफ हाफ एम की जगह आई, क्योंकि यहां देखो जो काम मास करता है वो इनर्शिया करता है, जो लीनियर एक्सेलरेशन करता है वो एंगुलर एक्सेलरेशन करता है। M x dot that is half I dot I theta dot, ठीक है। अब एनर्जी के बाद अगर मैं बात करूं पोटेंशियल एनर्जी की, पोटेंशियल एनर्जी की, तो पोटेंशियल एनर्जी क्योंकि मैं स्प्रिंग की बात कर रहा हूं, अगर मास से रिलेटेड करूंगा एमजीएच, स्प्रिंग की potential energy is K x square, और जो, जो काम पोटेंशियल हाफ के एक्स स्क्वायर कर रहा है वो एंगुलर सिस्टम में हाफ, अब के की जगह मुझे लिखना पड़ेगा के थीटा, एंगुलर के केस में एंगुलर थीटा, अभी इसको भी लिखेंगे एंड थीटा स्क्वायर, ठीक है। ये वाला काम पोटेंशियल एनर्जी कर रहा है। अब जैसे अगर मैं बात करूं, अ, मास की, that is mass, है ना। तो लीनियर सिस्टम में मास को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं एम से, और एंगुलर सिस्टम में वही काम हो जाएगा आपका इनर्शिया का, जिसको आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं आई से। जो काम स्प्रिंग कर रहा है, जो काम स्प्रिंग, तो यहां पर मास, तो यहां स्प्रिंग की क्या होगी, stiffness, stiffness is linear stiffness के, और यहां पर angular stiffness, angular stiffness and it is represented by K theta. Now mass and spring. अब ये कहानी अभी तक हमारी यूनिट नंबर वन तक हो चुकी है, जो एनालॉजी हमारी पूरी सेट हो चुकी है। कुछ एनालॉजी जो कि अपकमिंग यूनिट्स में आने वाली है वो भी मैं यही लिखवा देता हूं ताकि आपका काम आसान हो जाएगा। सो मास की यूनिट यहाँ पर केजी हो गई, ये एनर्जी की यूनिट तो सेम ही रहेगी, और इस के की यूनिट हो गई आपकी न्यूटन पर मीटर। और यहाँ पर जब इनर्शिया की बात करोगे तो ये हमारा एम एल स्क्वायर जैसे मैंने निकाला था, तो ये केजी मीटर स्क्वायर के फॉर्म में आपका इनर्शिया निकलता है, और वहां पर जिस टाइप की यूनिट में दिया होगा उस यूनिट में निकलेगा। तो मैं अभी केजी मीटर स्क्वायर, क्योंकि अभी अपन ने देखा था एम एल स्क्वायर उसके सेंटर पे है, तो यहाँ पर मैं उसकी वो यूनिट लिख देता हूँ केजी मीटर स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद जो स्टिफनेस है that is newton metre, newton per metre. Angular stiffness के केस में K theta that is T by theta, पुराने केस में हम लोगों ने देखा था, मैं अभी और लिख दूंगा यहाँ। तो that is newton metre per radian, इस टाइप की यूनिट होगी, और ये न्यूमेरिकल में दी जाती है कैसे इसको डील करना है, ठीक है। अब यहां पर दो एक चीजें नेक्स्ट यूनिट की हमें डिस्कस करनी पड़ेगी, सिर्फ सुन लीजिए। एक डैम्पिंग होता है that is damper. Damper is used to resist the vibration, next unit में आएगा। Damper is used to provide resistance against vibration, ठीक है। इसके केस में डैम्पिंग कोफिशिएंट यूज करते हो, डैम्पिंग कोएफिशिएंट, इसको रिप्रेजेंट करते हो सी से, ठीक है, इसको रिप्रेजेंट करते हो आप सी से। सिर्फ मैं इसके यूनिट्स पे नहीं जा रहा हूं, सिर्फ इसको नॉमेनक्लेचर पे जा रहा हूं। और यहां पर आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे सी थीटा से। <clears throat> वैसे इसकी unit newton second per metre होती है, और यहां पर आप मान लो angular damping, angular damping stiffness, and it is represented by C theta and इसकी यूनिट होती है न्यूटन मीटर रेडियन। यूनिट्स हमें डिस्कस करनी है, ठीक है। तो ये वाला जो सिस्टम है हमारा लीनियर और Rotational System को कनेक्ट कर रहा है। एक और Natural Frequency हमें निकालनी है, उससे पहले मैं डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ मोशन देख लेता हूं। तो जो इक्वेशन ऑफ मोशन है, अब मैं तीनों के लिए नहीं यूज कर रहा हूं, मतलब वैसे स्प्रिंग मास डैम्पर तीनों सिस्टम सेकंड यूनिट में करेंगे, अभी यहाँ पर एक ही कर रहा हूं। तो m x dot dot plus लिख देता हूं c x dot plus k x equals to zero. ये वाला जो कंपोनेंट आएगा ये आएगा आपका नेक्स्ट यूनिट में जब डैम्पर है, अभी नहीं है डैम्पर तो मैं इसको लिख देता हूं m x dot dot plus k x equals to zero for unit number one. But क्योंकि ये analogy throughout the vibration चलेगी इसलिए मैंने सी एक्स डॉट को लिया। वही का वही काम यहाँ पर जो इक्वेशन ऑफ मोशन है वो क्या है, आई, देखो बहुत आसान है समझना, मास की जगह आई, एक्स डबल डॉट की जगह theta double dot plus c, c की जगह सी थीटा, एक्स डॉट की जगह थीटा डॉट प्लस के, के की जगह के थीटा और एक्स की जगह theta, that is equals to zero. ये वाली टर्म सेकंड यूनिट में आएगी तो मैं इसको हटा देता हूं, I theta double dot plus k theta into theta equals to zero. ये हो गई differential equation of motion. Natural frequency और देख लेते हैं यहीं पर। Natural frequency, it is represented by omega. When the coefficient of acceleration is 1, omega n square is given by the coefficient of displacement, that is under root k by m radian per second. और इस केस में omega n will be given by under root k theta by I. So ये बहुत ही ज्यादा आपका इंपॉर्टेंट थिंग है जो कि मुझे लीनियर और एंगुलर सिस्टम में ये डिफरेंशिएशन क्रिएट करता है, कौन सी टर्म को कहाँ यूज करूं, किसको कैसे लूं। और दूसरी चीज ये है कि ये वाली चीजें टिप पे होनी चाहिए तभी मेरे न्यूमेरिकल सॉल्व होंगे। तो this is all about the analogy between linear and angular system. Thank you.